Hello Everyone, इस वीडियो में हम class 4 की english worksheet नंबर 125 करेंगे। डेट है इसकी 4 दिसंबर 2021 और ये वर्कशीट आपके टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड के unit the scholar mother tongue से ली गई है। इस चैप्टर की लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगी, जाकर ज़रूर देख लीजिएगा। इस चैप्टर को, बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है, और आपके कोर्स का है, जिससे आपको वर्कशीट करने में आसानी रहेगी, तो ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Good morning dear students, hope you are doing well. शुभ प्रभात प्यारे बच्चों, आशा करते हैं आप अच्छा कर रहे होंगे। Children, given below are a few sentences from the story The Scholar's Mother Tongue. Read the story from your textbook carefully and state true and false for false sentences. देखिए, मतलब क्या करना है, true for true sentences and false for false sentences. आपको टी जो है ट्रू सेंटेंसेस के लिए लगाना है और एफ जो है फॉल्स सेंटेंसेस के लिए लगाना है, ठीक है। जो गलत है उनके आगे आप एफ लिखेंगे, जो सही है उनके आगे आप टी लिखेंगे। लेकिन आपको ये कैसे पता चलेगा कि कौन से सही और कौन से गलत हैं, इसके लिए आपको स्टोरी पूरी अच्छी तरीके से पढ़नी पड़ेगी। तो इसके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मैं दोबारा से कह रही हूँ, आप जाकर देख सकते हैं। फर्स्ट देखते हैं, an illiterate pandit visit the court, court यानी जो पंडित थे वो पढ़े लिखे नहीं थे, सो फॉल्स, वो बहुत ज्ञानी थे और पढ़े लिखे थे। Pandit challenged all to answer his mathematics question. क्या पंडित ने सभी को मैथमेटिक क्वेश्चन के आंसर देने के लिए बोला था? फॉल्स। उन्होंने बोला था कि मेरी जो है मदर टंग है कौन सी है ये आपको बताना है, क्योंकि वो सारी लैंग्वेज जानते थे। Third, Birbal accepted the challenge. क्या बीरबल ने चैलेंज एक्सेप्ट कर दिया? ट्रू बोलेंगे, ट्रू लिखेंगे आप, क्योंकि ट्रू ही है। बीरबल ने चैलेंज एक्सेप्ट कर दिया था। Pandit mother tongue was Telugu. क्या पंडित की मदर टंग तेलुगु थी? True. Birbal was one of the king Shahjahan courtiers. क्या बीरबल शाहजहां के दरबारी थे? फॉल्स, वो अकबर के दरबारी थे। नेक्स्ट है, read the following paragraph taken from the chapter carefully. There are many punctuation mistakes in the paragraph. Correct the mistake and rewrite the paragraph in your notebook. तो देखो, यहाँ आपके चैप्टर से ये जो है पैराग्राफ लिया गया है, इसमें काफ़ी सारी पंक्चुएशन मिस्टेक है। पंक्चुएशन मिस्टेक का मतलब होता है कि कहीं क्वेश्चन मार्क नहीं लगा रखा, कहीं लेटर कैपिटल नहीं है, कहीं फुल स्टॉप नहीं है, कहीं कॉमा नहीं लगा रखा सही जगह पर। तो ये सारी पंक्चुएशन मिस्टेक होती हैं। तो वो इस पैराग्राफ में ढूंढनी है, मिस्टेक करेक्ट करनी है and rewrite the paragraph in the notebook, और इसको दोबारा से पैराग्राफ को सही कर कर अपनी नोटबुक में लिखना है। तो सबसे पहले इस पैराग्राफ को पढ़ते हैं। King Akbar then asked Birbal, how did you find the truth? King Akbar ने बीरबल से पूछा कि तुम्हें ट्रुथ कैसे पता चला? Birbal answered, in times of difficulty a person speaks only in his mother tongue. He also told the king how he had gone to the pandit room at night to find out the truth.
तो बीरबल बताते हैं कि डिफ़िकल्टी में एक पर्सन जो है अपनी मातृभाषा सॉरी मदर टंग ही बोलता है और हमेशा जो और बीरबल ने किंग को ये भी बताया कि हाँ, वो जो है बीरबल रात को पंडित के रूप में गया था ये सब सच्चाई जानने के लिए और मुश्किल के टाइम पे हमेशा ही कोई पर्सन अपनी मदर टंग ही उसके मुँह से निकल जाती है, ठीक है। तो मदर टंग का क्या मतलब होता है? मदर टंग का मतलब होता है जो शुरू से उसने भाषा सीखी है वो, ठीक है। जैसे मान लीजिए किसी बच्चे ने शुरू से हिंदी सीखी है, अब वो धीरे धीरे बड़ा हो रहा है, अब बड़े होकर उसने और भी लैंग्वेज सीख ली, उसने फ्रेंच भी सीख ली, उसने इंग्लिश भी सीख ली, तो अब उसे तीन लैंग्वेज आती हैं, French French english and Hindi. तो अब तीनों लैंग्वेज हैं, लेकिन जब वो मुश्किल के समय में होगा तो उसके मुँह से खुद ही हिंदी निकल जाएगी, क्योंकि वो ही उसने शुरू से अच्छी तरीके से सीखी है ना, इसलिए, ठीक है। तो इसको मदर टंग बोलते हैं। तो अब हम इस पैराग्राफ में पंक्चुएशन मिस्टेक्स देखते हैं और उन्हें करेक्ट करते हैं। तो पंक्चुएशन मिस्टेक कहाँ थी? किंग अकबर में के कैप्स नहीं था, कैपिटल नहीं था और ए कैपिटल नहीं था। इनका कैपिटल होना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि हमेशा किसी का जो नेम होता है ना, कैपिटल होना चाहिए। कोई भी नाउन नाउन होता है ना, उसे कैपिटल करते हो। वैसे भी देखो लाइन का फर्स्ट लेटर है तो ये कैपिटल होगा ही। किसी के नेम का फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल होता है। सो बीरबल का बी कैपिटल होगा और फुल स्टॉप फुल स्टॉप के बाद जो लेटर लगता है वो भी कैपिटल होना चाहिए, ठीक है। तो ये मैंने तीन चीज़ कैपिटल करी है। फिर यहाँ पर ये ट्रॉफी लगेगी, how did you find the truth, ठीक है, और लास्ट में ये क्वेश्चन है तो क्वेश्चन मार्क लगेगा। फिर यहाँ पी कैपिटल होगा, Birbal answer in times of difficulty a person speaks only in his mother tongue. फिर यहाँ एच कैपिटल होगा, यहाँ के कैपिटल होगा, ठीक है। यहाँ पर इस तरीके से जो है अपोस्ट्रॉफी लगेगी, pandit's room at night to find out the truth. इस तरीके से सारी मिस्टेक हैं जो मैंने रेड रेड में कर दी हैं, इनको आप पैराग्राफ रीराइट करते समय ध्यान रखेंगे और इन्हीं मिस्टेक को इस तरीके से सही कर लेंगे। Dear students, do you know that Birbal is known for his wit and wisdom? There are many folk tales which focus on his wit and wisdom. Find out some more stories which talk about Birbal's wit and share it with your classmates and teacher. तो बीरबल अपनी समझदारी के लिए माना जाता है और वो बहुत समझदार और चालाक है, चतुर है, ये माना जाता है। आपने अकबर बीरबल की कहानियाँ भी सुनी होंगी जिसमें बीरबल पर ही फोकस किया जाता है, बीरबल की बुद्धि को दर्शाया जाता है। तो आप पढ़ सकते हैं काफ़ी सारी बीरबल की स्टोरीज और उन्हें अपने क्लासमेट और टीचर के साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो यही आज की वर्कशीट समाप्त होती है। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.